जय किसान दोस्तों, आपका चैनल में स्वागत है। दोस्तों, कई ऐसी फसलें जो देश के लगभग सभी क्षेत्रों में उगाई जाती हैं और इसका लोग प्रयोग भी बहुत ज़्यादा करते हैं। इसकी खेती तो फायदेमंद है ही, साथ ही साथ दोस्तों इस सेहत के लिए भी बहुत अच्छी होती है। इसकी खेती से कम लागत में, कम समय में अच्छा मुनाफा कमाया जा सकता है और इसकी खेती आसानी से की जा सकती है। इस खीरे की खेती की कुछ खास बातों के बारे में हम जानते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो अवश्य कर दें। साथ ही साथ दोस्तों बेल आइकन की घंटी को जरूर दबाएं और दोस्तों लाइक व शेयर भी करें। दोस्तों, खीरे की खेती में कुछ खास बिंदुओं पर ध्यान देने की जरूरत होती है। इसका जहन में होना जरूरी होता है। इससे अच्छी खेती कर अच्छा मुनाफा कमाया जा सकता है। जैसे दोस्तों, किस टेम्परेचर में यानी तापमान पर अच्छी खेती होती है खीरे की। खीरे की खेती को करने के लिए तापमान लगभग 20 डिग्री सेल्सियस से लेकर 40 डिग्री सेल्सियस तक होना चाहिए। इसे अधिक वर्षा और आर्द्रता वाला मौसम नहीं चाहिए, क्योंकि ऐसा होने पर इसमें कीड़ों की संभावना बढ़ जाती है। अब बात रही कि किस प्रकार की भूमि पर इसका खेती करना अच्छा होता है। इस खेती को बलुई दोमट या दोमट भूमि पर आसानी से किया जा सकता है, लेकिन ध्यान रहे कि खेती करने से पहले जल के निकास का उचित प्रबंध अवश्य कर लिया जाए और भूमि में जितना ही ज्यादा कार्बन होगा उतना ही अच्छा होगा, यानी कि कार्बन होना और गर्म जलवायु की जरूरत होती है। अब इसमें किस्मों की जहां तक बात रही तो दोस्तों अपने एरिया के हिसाब से किस्मों का चयन करना चाहिए। किस एरिया में, किस वातावरण में कौन सा बीज ज़्यादा अच्छा होता है वो आप आसपास से जानकर लेंगे तो काफ़ी अच्छा होगा। लेकिन इसके अलावा भी दोस्तों खीरे की फसलों की मुख्य रूप से तीन किस्मों को बांटा जा सकता है, जैसे कि विदेशी किस्में, उन्नत किस्में, संकर किस्में। विदेशी किस्मों की बात करें तो इसमें जापानी लॉन्ग ग्रीन के साथ साथ चैन और स्ट्रेट एट की मांग है। वहीं उन्नत किस्मों में स्वर्ण अगेती, स्वर्ण पूर्णिमा, पूसा उदय और पूसा खीरा की अच्छी मांग है। वैसे पंजाब सिलेक्शन, पूसा संयोग, पूसा बरखा, खीरा नब्बे भी आजकल बाजार में इसकी मांग है। इसी तरह संकर किस्मों में आप पंत संकर खीरा वन, प्रिया हाइब्रिड, प्रिया प्रमुख हैं। खेत तैयार करते समय किन किन बातों पर ध्यान रखने की जरूरत है दोस्तों। खीरा की खेती करने से पहले मिट्टी की जुताई पलटने वाले हल से करना बेहतर होता है। उसके बाद दो या तीन बार से आप हैरो या कल्टीवेटर से मिट्टी को भुरभुरा बना लेना चाहिए। ऐसा करने के बाद पाटा लगा दें ताकि खेत समतल हो जाए। आखिरी बार जुताई करने से पहले 10 से 20 टन गोबर की गली सड़ी खाद का प्रयोग करें। बुआई का तरीका क्या हो दोस्तों। अब अच्छी तरह से तैयार की गई खेत में एक मीटर की दूरी पर मेड़ बनाते हुए 60 से 90 सेंटीमीटर की दूरी पर बीज बोने के लिए गड्ढे तैयार कीजिए। प्रत्येक गड्ढों में एक सेंटीमीटर की गहराई पर बुआई का काम प्रारंभ करना चाहिए। सिंचाई की बात जहां तक है तो कब कब करना चाहिए? तो दोस्तों, गर्मी की फसल को आप पाँच पाँच दिन पर, जबकि सर्दी की फसल में आप 10 से 15 दिन पर पानी की जरूरत पड़ती है। ध्यान रहे कि तने की वृद्धि के समय या फूल आने के दौरान पानी पर्याप्त मात्रा में मिलता रहे। और इसका तुड़ाई का उचित समय क्या होता है दोस्तों? इसके फलों को कोमल अवस्था में तोड़ना चाहिए। मुलायम खीरों को दो से तीन दिनों के अंतराल पर तोड़ना उत्तम होता है। जहां तक रोग और कीट नियंत्रण की बात है दोस्तों, कोशिश करें कि आप जैविक उत्पादों का इसमें प्रयोग करें और हो सके तो घर में बनाए गए कीटनाशक, फंगिसाइड इत्यादि का खीरों में प्रयोग करें। इससे क्या होगा क्योंकि ये सीधे सीधे हम लोग खाते हैं तो हमारा केमिकल वेस्ट नहीं होगा खीरा और अच्छा भी होगा। तो दोस्तों, खीरे की खेती की ये थी कुछ खास बातें। अगर ये जहन में होता है तो हमारी खेती अच्छी होती है। लेकिन दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर दें। साथ ही साथ दोस्तों, आप लाइक व शेयर भी करें। जय किसान दोस्तों।